चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए और एक धमाकेदार वीडियो लेकर आ गया हूं। Redmi उसका Note 10 series finally दोस्तों इंडिया में लॉन्च कर दिया है। Redmi Note 10 का जो प्राइस रखा है, मैं आपको क्या बताऊं दोस्तों, मार्केट में कंपटीशन ही खत्म कर दिया है, इतना अच्छा प्राइस रखा है। और जिस प्राइस में दोस्तों Redmi Note 10 India में लॉन्च हुआ है, उसी प्राइस में दोस्तों Redmi का सब ब्रांड Poco का Poco M3 आता है। अभी बहुत सारे भाई लोग मुझे कमेंट कर रहे हैं कि Poco M3 खरीद लेना चाहिए या दोस्तों Redmi Note 10 के लिए इंतजार करना चाहिए और फास्ट सेल में खरीदना चाहिए। तो जनरली दोस्तों मैं स्पेसिफिकेशन कंपैरिजन नहीं करता हूं, लेकिन आप लोगों ने इतना कमेंट किया तो फाइनली दोस्तों आप लोगों के लिए कंपैरिजन हाजिर है। ऐसे भी दोस्तों फास्ट सेल में मैं Redmi Note 10 को खरीदूंगा और Poco M3 के साथ स्पीड टेस्ट, गेमिंग टेस्ट और camera comparison, battery drain test, battery charging test सब कुछ दोस्तों लेकर आऊंगा। अभी स्पेसिफिकेशन कंपैरिजन देख लो। सबसे पहले डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं। Redmi Note 10 में दोस्तों मिलता है 6.43 इंच का full HD plus super AMOLED display और इसका जो प्राइस है 12,000 है। और 12,000 में दोस्तों पहली बार दोस्तों Redmi super AMOLED display लेकर आया है। और इसके साथ दोस्तों कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलता है। यहाँ पे दोस्तों जो सेल्फी कैमरा है वो मिडिल में पंच होल सेल्फी कैमरा है और बहुत छोटा सेल्फी कैमरा है दोस्तों। मतलब डिस्प्ले का जो लुक है वो तो काफी अच्छा है, उसके साथ दोस्तों डिस्प्ले का जो क्वालिटी है वो भी दोस्तों प्राइस में बेस्ट है। उसी जगह में Poco M3 में दोस्तों मिलता है 6.53 इंच का full HD plus IPS LCD panel display और यहाँ पे दोस्तों वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आता है और यहाँ पे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन मिलता है। ऑब्वियसली दोस्तों डिस्प्ले का जो लुक है यहाँ पे दोस्तों Redmi Note 10 winner रहता है और डिस्प्ले का जो क्वालिटी है वहां पर भी दोस्तों Redmi Note 10 winner रहता है क्योंकि AMOLED display है। डिजाइन के पास देखोगे Poco M3 का जो डिजाइन है एक यूनिक डिजाइन है। मेरे पास येलो कलर का है, येलो कलर के ऊपर दोस्तों ये जो ब्लैक कलर का कैमरा है काफी अच्छा लग रहा है। और इस फोन का जो बिल्ड क्वालिटी है वो पॉलीकार्बोनेट का है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैट फिनिश के वजह से क्रैचेस वगैरह नहीं आएगा। उसी जगह में दोस्तों Redmi Note 10 में बैक साइड की तरफ ग्लास बैक देखने को मिलता है, तो यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट का कोई सवाल ही नहीं है। और इसका जो डिजाइन है ये भी दोस्तों यूनिक डिजाइन है, जो कैमरा का स्टाइल है यूनिक है। इस प्राइस में कोई भी ब्रांड दोस्तों ऐसा डिजाइन लेकर नहीं आया है, तो ये एक यूनिक डिजाइन है। और ऑब्वियसली दोस्तों Redmi Note 10 में दोस्तों ग्लास बैक मिलता है, जो हैंड फील है वो दोस्तों Redmi Note 10 में आपको अच्छा मिलेगा क्योंकि ग्लास बैक है। ऑब्वियसली दोस्तों आप सभी लोग जानते हो ग्लास बैक में प्रीमियम जैसा फील देता है, पॉलीकार्बोनेट में प्रीमियम कहां दोस्तों। परफॉर्मेंस के पास देखोगे Poco M3 में दोस्तों मिलता है Qualcomm Snapdragon 662 chipset, अच्छा खासा चिपसेट है, गेम वगैरह अच्छा खासा चल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों मैंने कॉल ऑफ ड्यूटी वगैरह प्ले किया था, ठीक ठाक चला था दोस्तों, उतना अच्छा नहीं है। और ये फोन दोस्तों म्यू 12 में रन करता है, आउट ऑफ बॉक्स दोस्तों एंड्रॉइड 10 के साथ आता है। Note 10 में दोस्तों देखने को मिलता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का लेटेस्ट चिपसेट स्नैपड्रैगन 678 चिपसेट, जबरदस्त चिपसेट है। ऑब्वियसली दोस्तों poco M3 से काफी पावरफुल है। अभी तक दोस्तों इस चिपसेट के ऊपर मैंने अभी तक कोई भी गेम प्ले नहीं किया हूं, तो मैं आपको नहीं बता सकता हूं कि कितना अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। मैं ये बता सकता हूं कि poco M3 से अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। और Redmi Note 10 दोस्तों म्यू 12 में रन करता है और Android 11 में दोस्तों आउट ऑफ बॉक्स आता है, तो काफी अच्छी बात है। दोनों ही फोन में डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलता है। अगर आप ज्यादा मूवी वगैरह देखते हो हेडफोन के बिना ही, तो जो ऑडियो का जो आउटपुट निकलेगा वो काफी अच्छा रहेगा। क्योंकि दोस्तों मैं poco M3 use कर रहा हूं और यहाँ पे दोनों साइड की तरफ स्पीकर है, इसके वजह से दोस्तों जो ऑडियो का आउटपुट है वो सच में दोस्तों प्राइस के हिसाब से किलर है दोस्तों। तो दोनों ही फोन में जो ऑडियो का आउटपुट है या ऑडियो का जो क्वालिटी है वो काफी अच्छा है। बैटरी के पास देखोगे poco M3 में दोस्तों 6000 mAh का काफी पावरफुल बैटरी मिलता है दोस्तों। दोस्तों इस फोन को मैं डे टू लाइफ यूज करता हूं, प्राइमरी फोन नहीं है, सेकेंडरी फोन के हिसाब से यूज कर रहा हूं अभी के लिए। तो दोस्तों डे टू लाइफ यूज करने के बाद दोस्तों ये जो फोन है दो दिन तक बैटरी लाइफ दे देता है दोस्तों मुझे, तो काफी अच्छी बात है। और इसके साथ दोस्तों 18 वाट का चार्जिंग एडाप्टर मिलता है दोस्तों। फुल चार्ज करने के लिए तीन घंटे के ऊपर चला जाता है दोस्तों। अगर आप लोग मेरे चार्जिंग टेस्ट वाला वीडियो नहीं देखे poco M3 का, तो दोस्तों कार्ड में लिंक डाल दूंगा या डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वो वीडियो जरूर देखना। उसी जगह में दोस्तों Redmi Note 10 में 5000 mAh का बैटरी तो है, लेकिन दोस्तों 33 वाट का फास्ट चार्जर है। मतलब आप समझ सकते हो एक घंटा पांच मिनट के अंदर दोस्तों Redmi Note 10 full charge हो जाएगा। और 12000 के अंदर पहली बार Redmi 33 वाट का फास्ट चार्जर लेकर आया है। दोनों ही फोन में दोस्तों साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है और इस प्राइस में जो सारे सेंसर मिलता है दोनों ही फोन में दोस्तों सारे सेंसर है। अभी चलिए दोस्तों कैमरा के ओर। दोस्तों कैमरा में भी दोस्तों बाजी मारता है यहाँ पे Redmi, क्योंकि poco M3 में बैकसाइड की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया है, 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ। यहाँ पे दोस्तों अल्ट्रा वाइड सेंसर नहीं है और 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। उसी जगह में दोस्तों Redmi Note 10 में आप देखोगे दोस्तों 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, यहाँ पे दोस्तों 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ दिया है और 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया है। अभी दोस्तों दोनों फोन का जो कैमरा है वो मैं आपको साइड बाय साइड नहीं दिखा सकता हूं क्योंकि मेरे पास Redmi Note 10 नहीं है, कुछ दिनों के अंदर आ जाएगा और तभी दोस्तों कैमरा कंपैरिजन करके मैं आपको दिखाऊंगा कि किसका कैमरा क्वालिटी अच्छा है। तो उसके लिए दोस्तों थोड़ा रुकिएगा और सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि दोस्तों मैं जब वीडियो डालूंगा आपके पास नोटिफिकेशन आएगा और आप देख पाओगे, तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन बजने टाइम ऑल में भी जरूर क्लिक करना। प्राइस के पास देखोगे poco M3 का जो प्राइस है six GB sixty four GB ग्यारह हजार में, six G B one twenty eight G B बारह हजार में। और उसी जगह में Redmi Note 10 का जो base variant four G B sixty four G B बारह हजार में और six G B one twenty eight G B fourteen thousand rupees में दोस्तों मिलता है। अभी दोस्तों मैं आपको बताता हूं कौन सा फोन आपको लेना चाहिए। दोस्तों मैं साफ साफ बता देता हूं, बिल्कुल विनर रहता है Redmi Note 10, क्योंकि Poco M3 से काफी अच्छा स्पेसिफिकेशन मिलता है। एमोलेड डिस्प्ले है, 33 वाट का फास्ट चार्जर है, ग्लास बैग है, प्रोसेसर काफी पावरफुल है, मतलब सब कुछ दोस्तों अच्छा है poco M3 से। सिर्फ दोस्तों रैम थोड़ा कम है। और बहुत सारे भाई लोग कहेगा कि 6000 mAh का बैटरी है, तो आप लोग देखिए दोस्तों उतना ज्यादा फर्क नहीं है, 5000 mAh और 6000 mAh का जो बैटरी है उतना ज्यादा फर्क नहीं है। डेडिकेटेड दोस्तों चार्जिंग टेस्ट लेकर आऊंगा बहुत जल्द, उसके लिए जरूर इंतजार करना, वहां पे आपको पता चल जाएगा। तो दोस्तों सब कुछ ओवरऑल पैकेज देखने के बाद दोस्तों मैं आप लोगों को कह रहा हूं Redmi Note 10 12,000 में कंप्लीट पैकेज है दोस्तों। तो अगर आप ढूंढ रहे हो 10, 11, 12 हजार में किसी भी स्मार्टफोन, तो Redmi Note 10 के पास देखिए किलर स्मार्टफोन है। और ये था मेरा Honest Opinion. वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजने टाइम ऑल में जरूर क्लिक करना। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक मचाते रहो।